नमस्कार, जय हिंद। पिछली क्लास में आपने letter, word, sentence, consonant, vowels ये सब क्या होते हैं इसके बारे में जाना और ए टू जेड लेटर को हम किस प्रकार से राइटिंग करते हैं यानी लिखते हैं। आज हम sentence, phrase और clause को समझेंगे कि ये क्या होते हैं। यदि इनको हम अच्छी तरह से समझ लेंगे तो आगे हम टेंसेज या अन्य अंग्रेजी से संबंधित चीज़ों को आसानी से समझ पाएंगे। तो लेटर यानी मीनिंगफुल साउंड और वर्ड यानी मीनिंगफुल ग्रुप ऑफ लेटर्स। यदि मीनिंगफुल शब्द को हटा दें तो sentence को हम इस प्रकार से भी परिभाषित कर सकते हैं, यानी अ ग्रुप ऑफ। तो यहाँ पर हमने पहले आपको बताया था a meaningful group of words is called sentence, तो वह भी परिभाषा इसकी सही है। और यदि मीनिंगफुल शब्द यहाँ से हटा दें तो हम यहाँ लिख सकते हैं कंप्लीट सेंस। तो कंप्लीट सेंस का भी आशय होगा कि जो एक पूर्ण अर्थ देता हो, यानी इसका सेंस हो, यानी मीनिंगफुल वर्ड्स हो। इस प्रकार से मीनिंगफुल वर्ड्स के समूह से मिलकर के एक sentence बनता है और जो एक कंप्लीट सेंस भी देता है, तो उसे हम sentence कहते हैं। और यदि phrase को हम डिफाइन करना चाहें तो हम उसको लिखेंगे अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो which makes sense but not complete sense, यानी सेंस तो देगा ये phrase लेकिन एक कंप्लीट सेंस इसका नहीं होगा। तो इसमें सब्जेक्ट, वर्ब, कंप्लीमेंट का सही समायोजन पूरा पूरा नहीं मिलता। तो यहाँ हम इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि बट नॉट कंप्लीट सेंस, तो कंप्लीट की जगह यहाँ हम लिख सकते हैं इनकम्प्लीट सेंस। तो इनकम्प्लीट सेंस का तात्पर्य हो जाएगा अपूर्ण भाव व्यक्त करता है। अब यहाँ स्टूडेंट विशेषकर ध्यान दें कि जैसे यहाँ हमने लिखा इनकम्प्लीट, तो बहुत से स्टूडेंट इसे अनकम्प्लीट भी लिखते हैं, लेकिन इसके बारे में उनको पूरी जानकारी नहीं होती। तो इनकम्प्लीट भी सही है और अनकम्प्लीट भी सही है, दोनों के सेम अर्थ या मीनिंग होते हैं। लेकिन यहाँ पर हम इनकम्प्लीट लिखेंगे तो ही सही माना जाएगा और अनकम्प्लीट यदि लिखेंगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि इनकम्प्लीट का आशय होगा अपूर्ण कैसा अपूर्ण? यानी कोई वस्तुओं का समूह, कोई बात हो या कोई वस्तु थिंग्स हो, उनका ग्रुप में से जो अपूर्ण हो। तो यहाँ पर क्या है हमारा ये phrase, जो कि एक वाक्यांश होता है, यानी एक sentence का अंश यानी टुकड़ा, तो ये अपूर्ण होगा, यानी वाक्य में से अधूरा हिस्सा। तो एक तरह से ये कोई चीज है, थिंग्स है, यानी ग्रुप है, ग्रुप में से अपूर्ण, अपूर्ण ग्रुप। और अनकम्प्लीट यदि यहाँ लिखेंगे तो अनकम्प्लीट का आशय होता है कोई टास्क यानी कार्य जो कि अधूरा रह जाए, अपूर्ण रह जाए, तो उस भाव से हम अनकम्प्लीट लिखते हैं। और जब हम कोई चीज़ों का समूह होता है वह अपूर्ण होता है तब इनकम्प्लीट लिखते हैं। तो यहाँ पर हमें इनकम्प्लीट लिखना चाहिए, तो ये हमारा सही होगा। तो इसी प्रकार से छोटी-छोटी जो शब्दों की त्रुटियाँ हम करते हैं अंग्रेजी में, तो वे त्रुटियाँ अब हम ना करें, इसके लिए आप हमारे साथ बने रहें ताकि आपको सारी जानकारी धीरे-धीरे अगले वीडियोज के माध्यम से मिलती रहेगी। तो clause को भी हम परिभाषित करेंगे कि a group of words that forms a part of a sentence and contains a subject and a predicate भी बोल सकते हैं या हम अ फिनिट वर्ब भी बोल सकते हैं। तो इसे ही हम clause कहते हैं, is called clause. तो अब उच्चारण में बहुत से लोग बोलते हैं clause और बहुत से बोलते हैं clause. तो समझना मुख्य बात होती है। उच्चारण हम स्थान के अनुसार इंडिया में है या इंग्लैंड में है या जापान में है, तो उच्चारण हम भिन्न-भिन्न कर सकते हैं। तो यहाँ सेंस होगा अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, यानी शब्दों का ऐसा समूह जो एक sentence का हिस्सा होता है, एंड कंटेंट्स और जो रखता हो, अ सब्जेक्ट अपना एक सब्जेक्ट यानी कि कर्ता, एंड अ फिनिट वर्ब और जिसकी एक पूर्ण वर्ब हो यानी कि फिनिट वर्ब पूर्ण क्रिया हो, या हम कह सकते हैं प्रेडिकेट, यानी सब्जेक्ट के बाद में प्रेडिकेट होता है, यानी उसमें वर्ब भी होती है, ऑब्जेक्ट भी होता है और कंप्लीमेंट भी होता है। तो इस प्रकार से हमें ध्यान रखना है कि clause तभी होगा जब उसमें एक अपना सब्जेक्ट हो उसका और उसकी एक कम से कम फिनिट वर्ब हो।
तो clause की पहचान के लिए हमें इस बात को ध्यान रखना है कि clause उतने होंगे जितनी कि किसी भी sentence में फिनिट वर्ब होती हों, यानी जितनी फिनिट वर्ब होंगी उतने ही clause होंगे। तो sentence, phrase, clause. अब हम इन तीनों की डेफिनेशंस को इस एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छी तरह से समझेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे कि व्हेन आई वेंट आउटसाइड, अर्थात जब मैं बाहर गया, एंड सा अ बॉय, और एक लड़के को देखा, हु वाज प्लेइंग क्रिकेट, जो क्रिकेट खेल रहा था, इन द प्ले ग्राउंड, कहाँ? प्ले ग्राउंड में। तो यहाँ पर ये पूरा एक मिलकर के कहा जाएगा sentence. अब इसमें देखेंगे कि clause कितने हैं। तो इसके लिए सबसे पहले देखेंगे कि कितनी फिनिट वर्ब है इसमें। तो व्हेन आई वेंट, तो यहाँ सब्जेक्ट है और वेंट यानी सब्जेक्ट के अनुसार यहाँ वर्ब दी है, यानी गो का सेकंड फॉर्म, यानी सब्जेक्ट के पर्सन और नंबर के अनुसार जो क्रिया उपयोग में लाई गई हो उसे हम कहते हैं फिनिट वर्ब। तो फिनिट यानी कि सीमित, जो कि सब्जेक्ट से बंधी हो यानी सीमित हो। तो यहाँ आई वेंट, तो यहाँ पर हमारा ये सब्जेक्ट हुआ और वेंट ये हमारी फिनिट वर्ब हुई। अब यहाँ पर ये हमारी फिर फिनिट वर्ब है, यानी सी का सा सेकंड फॉर्म, तो ये भी सब्जेक्ट के अनुसार है। अब चूंकि यहाँ सब्जेक्ट हमारा अंडरस्टूड है, यानी अच्छी प्रकार से जाना हुआ है, तो वो हमारा छुपा हुआ है। तो सब्जेक्ट क्या होगा? आई वेंट आउटसाइड, मैं बाहर गया और देखा। किसने देखा? मैं जब गया तो मैं ही देखूंगा, तो आई यहाँ छिपा हुआ है। अ बॉय हु वाज, तो एक फिनिट वर्ब हमें यहाँ मिली। अब देखेंगे दूसरी हमारी वर्ब वाज, तो ये भी सब्जेक्ट के अनुसार है, वाज और वर्ब, तो तीसरी फिनिट वर्ब हमारी ये हुई। अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ अब कोई फिनिट वर्ब नहीं है, तो इसका मतलब इसमें तीन फिनिट वर्ब है। तो यहाँ पर तीन clause है, यानी तीन उपवाक्य होंगे इस वाक्य या sentence में। तो यहाँ पर तीन उपवाक्य हमको मिले। तो पहला व्हेन आई वेंट आउटसाइड, यानी कि यहाँ तक, और दूसरा हमें एंड से यहाँ तक, और तीसरा ये हु से लेकर के ये पूरा यहाँ तक।
अब देखेंगे हम यहाँ पर, तो ये तो हमारा clause हुआ, और किस प्रकार से हम clause को पहचानेंगे कि कितने clause हैं किसी sentence में। अब यदि हम यहाँ से इसको अलग कर दें तो इन द प्लेग्राउंड, खेल के मैदान में, तो चूंकि इसका सेंस तो है खेल के मैदान में, लेकिन इसका कंप्लीट सेंस नहीं है। खेल के मैदान में लड़का है, क्या कोई और चीज़ है कि लड़की है या कोई जानवर है, तो ये कंफर्म नहीं है, तो एक अधूरा सा लग रहा है, इसलिए ये इनकम्प्लीट सेंस दे रहा है। तो इसी को हम कहेंगे phrase, यानी वाक्य का अंश यानी टुकड़ा, phrase. तो ये हमारा इन द प्लेग्राउंड ये हो जाएगा phrase. तो ये वाक्य कई clauses से मिल करके बना हुआ है। तो यहाँ पर प्रश्न उठता है कि sentence है ये कौन से टाइप का है, किस प्रकार का है। तो sentence वैसे मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, यानी सिंपल sentence, कंपाउंड sentence और कॉम्प्लेक्स sentence. और यदि कंपाउंड कॉम्प्लेक्स को जोड़ दें तो ये हमारे चार प्रकार बन जाएंगे, यानी कॉम्प्लेक्स, कंपाउंड या मिक्स्ड sentence. तो वन टू थ्री फोर, यानी पहले प्रकार के जो होंगे उनको हम कहेंगे सिंपल, सिंपल sentence, और दूसरे प्रकार के होंगे वो होंगे कंपाउंड sentence, और तीसरे प्रकार के होंगे कॉम्प्लेक्स sentence, और चौथे प्रकार के होंगे कंपाउंड कॉम्प्लेक्स। तो हिंदी में सिंपल sentence यानी कि साधारण या सामान्य, सामान्य वाक्य बोल देंगे इसको, और कंपाउंड को बोल देंगे संयुक्त, और कॉम्प्लेक्स को बोल देंगे मिश्रित, और कंपाउंड कॉम्प्लेक्स को बोल देंगे संयुक्त मिश्रित। तो अंग्रेजी में इनको हम मिक्स्ड भी कह देते हैं, यानी मिक्स्ड sentence. तो इस प्रकार से हमारे चार प्रकार के वाक्य व्यापक रूप से होते हैं। अब सिंपल sentence के अंतर्गत हमारे और दूसरे sentence होंगे, जैसे संक्षेप में यहाँ बताएंगे असर्टिव sentence. अब असर्टिव में भी दो होते हैं, यानी अफर्मेटिव और निगेटिव, अफर्मेटिव और निगेटिव, और फिर हो जाएंगे हमारे इंटेरोगेटिव।
तो ये हमारे सिंपल sentence के भाग होंगे। तीसरा होगा इंपेरेटिव और चौथा होगा हमारा एक्सक्लामेटिव और पांचवा होगा हमारा ऑप्टेटिव। तो इस प्रकार से हमारे ये सिंपल sentence के भाग होंगे। तो कई टीचर्स हमारे इनको ही sentence के टाइप बता देते हैं, जबकि sentence के टाइप्स मुख्यतः ये चार प्रकार के होते हैं। तो ये आपको बहुत कम जानने को मिलेगा, सिंपल, कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड कॉम्प्लेक्स। तो सिंपल के ये पार्ट होंगे असर्टिव, इंटेरोगेटिव, इंपेरेटिव, एक्सक्लामेटिव और ऑप्टेटिव, यानी कि ये इच्छा सूचक होंगे, ये विस्मय सूचक होंगे और ये हमारी आज्ञा सूचक होंगे और ये इंटेरोगेटिव प्रश्न सूचक होंगे और ये हमारे होते हैं विधि सूचक यानी कि सूचनार्थ। इसमें हमारे दो होते हैं, अफर्मेटिव और निगेटिव। तो इस प्रकार से हमारे sentence होते हैं। अब इन सेंटेंसों के आधार पर ही हमारे clause होते हैं। तो clause के हम प्रकार को डिवाइड करते हैं। तो जिस प्रकार से यहाँ सिंपल होगा, कंपाउंड होगा, कॉम्प्लेक्स होगा और कंपाउंड कॉम्प्लेक्स होगा, तो इसी प्रकार से ही हमारे clause भी हो जाएंगे। तो सिंपल जो sentence होगा तो अक्सर उसे ही हम principal clause के नाम से जानते हैं, जिस पर पूरा वाक्य यानी दूसरे जो उपवाक्य होंगे वो डिपेंड होंगे। तो clause को हम dependent clause और independent clause के रूप में विभक्त कर देते हैं। तो उसमें principal clause होगा और दूसरा हमारा कोऑर्डिनेट clause होगा और तीसरा हमारा सबऑर्डिनेट clause होगा। तो कोऑर्डिनेट clause हमारा कंपाउंड sentence का ही एक रूप होता है। इसी प्रकार से कॉम्प्लेक्स sentence का ही रूप हमारा सबऑर्डिनेट clause हो जाता है। और जिस तरह ये दोनों मिलके कंपाउंड कॉम्प्लेक्स बनते हैं, इसी प्रकार से clause में भी हमारे कोऑर्डिनेट और सबऑर्डिनेट clause मिलकर के भी बन जाते हैं। तो जिस तरह हमने sentence को टाइप में डिवाइड किया, इसी प्रकार से हम अब clause को भी कितने प्रकार के होते हैं उसे हम इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। तो यहाँ लिखते हैं कि हम clause, हिंदी में इसको बोलते हैं उपवाक्य। तो यहाँ देखेंगे clause के प्रकार। तो एक हमारा हो जाएगा यहाँ principal clause और दूसरा हो जाएगा हमारा कोऑर्डिनेट clause और तीसरा हो जाएगा सबऑर्डिनेट।
तो principal यानी कि प्रधान उपवाक्य, यहाँ clause भी लिख सकते हैं हम, इन सब के पहले clause. तो प्रधान उपवाक्य या हम इसी को कह सकते हैं मुख्य उपवाक्य। और कोऑर्डिनेट clause, तो ये हमारा कोऑर्डिनेट कंजक्शन से मिलकर के बनता है, तो इसको बोल देंगे संयुक्त वाक्य, संयुक्त उपवाक्य। और सबऑर्डिनेट clause यानी आश्रित उपवाक्य। तो कोऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेट, principal, तो principal में जो भी sentence हमारा होता है, जो भी उपवाक्य होता है, उसको हम independent कहते हैं, यानी कि स्वतंत्र। और कोऑर्डिनेट में जो होते हैं उसमें जितने भी वाक्य होंगे तो वो हमारे independent और प्लस independent, यानी जब दो वाक्य होंगे तो दोनों ही हमारे independent होंगे, यानी कि स्वतंत्र होंगे। और आश्रित वाक्य में हमारे कैसे होंगे, dependent, तो यहाँ भी ये स्वतंत्र होंगे, ये भी स्वतंत्र होंगे, और ये होंगे हमारे निर्भर, जो कि डिपेंड होंगे, यानी निर्भर होंगे किसी पर। तो यहाँ अब हम इसको समझेंगे। तो इसके पहले हम इनको भी जान लें कि सबऑर्डिनेट हमारे कितने होते हैं। तो सबऑर्डिनेट को भी हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। तो जैसे पहला भाग हमारा होगा नाउन clause, तो सबऑर्डिनेट नाउन clause, और दूसरा प्रकार का जो होगा उसे कहेंगे हम एडजेक्टिव, और तीसरा होगा एडवर्ब clause. तो ये तीन प्रकार से हमारे ये सबऑर्डिनेट clause डिवाइड हो जाते हैं। तो जो संज्ञा का काम करे उसे हम नाउन clause कहेंगे, और जो विशेषण का कार्य करे उसे हम एडजेक्टिव कहेंगे, और जो क्रिया विशेषण का काम करता हो उसे हम एडवर्ब clause कहेंगे। तो यहाँ पर स्टूडेंट को ध्यान रखना है कि जो भी हमारे कोऑर्डिनेट clause होंगे वो अक्सर कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ करके बनते हैं। तो ये इसकी सबसे सरल पहचान होगी। तो कोऑर्डिनेट कंजक्शन हमारे कौन-कौन से होते हैं, जैसे कि हमारा एंड है, बट है, और है, सो है, आइदर और है, नाइदर नॉर है। तो कोऑर्डिनेट कंजक्शन को हम चार प्रकार से उनको बांट सकते हैं। जैसे एक हमारे एडिशन टाइप के होंगे, यानी जो जोड़ने का कार्य करेंगे, और दूसरे हमारे चॉइस वाले होंगे कि हमको चॉइस करना है, और तीसरा कंट्रास्ट होंगे, यानी कि विरोध प्रकट करेंगे, और चौथे जो होंगे वो इन्फ्रेंस वाले कहे जाते हैं। इन्फ्रेंस जैसे सो, देन, फोर, इनका प्रयोग होगा। और अन्य जो होंगे कुल मिलाकर के कोऑर्डिनेट की पहचान हम करेंगे कि उसमें सो मिले, देन मिले, फोर मिले, नाइदर नॉर मिले, आइदर और मिले, नॉट ओनली बट आल्सो मिले, एंड मिले, और मिले, अदरवाइज मिले, बट मिले। तो ये सब कंजक्शन हमारे कोऑर्डिनेट कंजक्शन कहलाते हैं। और इसी प्रकार से सबॉर्डिनेट कंजक्शन होंगे जिनके द्वारा हमारा सबॉर्डिनेट clause बनेगा। तो सबॉर्डिनेट कंजक्शन भी अलग-अलग प्रकार के होते हैं। जैसे अपोजिशन टाइप के होंगे, यानी कि दैट का प्रयोग होता है उसमें, और डब्ल्यू एच वर्ड टाइप के होंगे, जैसे वाई है, हु है, विच है, हाउ है, इस प्रकार से। और काउज वाले होंगे, यानी कारण सूचक, और इफेक्ट टाइप के होंगे, पर्पज वाले होंगे, और कंडीशन वाले होंगे, कंट्रास्ट वाले होंगे, और कंपैरिजन वाले होंगे, और टाइम वाले होंगे। तो जिसके अंतर्गत जैसे इफ है, अनलेस है, व्हेन है, वाई है, वेयर है, सो है, सो दैट है, इस प्रकार से कई कंजक्शन मिलेंगे जो हमारे सबॉर्डिनेट कंजक्शन होंगे। अब यहाँ एक सिंपल तरीका नाउन clause, एडजेक्टिव clause और एडवर्ब clause के लिए है। तो नाउन clause, तो इसकी मोटे तौर पर पहचान होगी जब भी हमें उसके कंजक्शन में की शब्द का भाव हिंदी में निकले, की कहाँ, की कैसे, या सिर्फ की। तो जितने भी की के साथ जुड़े होंगे वो सब नाउन clause होंगे। जैसे डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में बदलते हैं, तो जितने भी इनडायरेक्ट नरेशन है वो सभी नाउन clause के बेस्ट एग्जाम्पल होते हैं। और एडजेक्टिव clause की सिंपल पहचान होगी कि इसमें जब भी हम हिंदी में अनुवाद करेंगे तो जो शब्द से उसका अनुवाद हमें प्राप्त हो, यानी जो, जिसे, जिसका, या जब भी कोई टाइम सूचक हो, प्लेस सूचक हो, तो उसका एंटीसीडेंट के रूप में दिया हुआ होना चाहिए, यानी प्लेस दिया हो, तो वेयर और प्लेस दिया है तो वो हमारा एडजेक्टिव clause हो जाएगा। अब प्लेस कुछ आगरा दिया है और वेयर दिया है तो वो हमारा एडवर्ब में चला जाएगा। तो ये छोटी-छोटी जो सूक्ष्म जानकारी होंगी, जब हम इनकी डिटेल कराएंगे उनको हम अच्छी तरह से आपको बताएंगे। अब इन दोनों के अलावा जो बचे वे हमारे एडवर्ब clause होंगे, जैसे if unless के प्रयोग वगैरह हैं, सो that के प्रयोग वगैरह हैं, तो ये सारे हमारे एडवर्ब clause में आ जाएंगे। एज है, because है, इस प्रकार के सारे प्रयोग। अब यहाँ देखेंगे हम when I went outside, तो जब मैं बाहर गया, तो व्हेन हमारा ये लग गया कंजक्शन, तो जब मैं बाहर गया तो ये हमारा clause हुआ। अब यहाँ देखो व्हेन का हिंदी में सेंस की नहीं हो रहा, जो नहीं हो रहा, यानी कि जब I went outside, तो जब मैं बाहर गया। अब यदि व्हेन के पहले यहाँ टाइम दिया होता, T I M E, time ही इसका एंटीसीडेंट होता, तो ये हमारा एडजेक्टिव clause हो जाता। लेकिन अब यहाँ ये हमारा एडवर्ब clause बन गया। When I went outside, जब मैं बाहर गया। एंड, अब एंड यानी कि कोऑर्डिनेट कंजक्शन, तो एंड हमारा कैसा है, कोऑर्डिनेट कंजक्शन, एंड से जुड़ गया। तो एंड से जो भी वाक्य जुड़े होंगे यानी कि स्वतंत्र अर्थ देंगे। तो एंड I सा अ बॉय, यानी आई इसका अंडरस्टूड है, छिपा हुआ है, तो आई सा अ बॉय, मैंने एक लड़के को देखा, तो ये अपना पूरा सेंस दे रहा है। और यहाँ when I went outside, जब मैं बाहर गया, तो इसका अपना एक अलग सेंस हो गया और इसका अलग सेंस हो गया, तो ये हमारा स्वतंत्र हो गया। तो यहाँ से ये हमारा कोऑर्डिनेट कंजक्शन से जुड़ करके कोऑर्डिनेट clause बन गया। अब यहाँ देखेंगे कि ये हु, डब्ल्यू एच ओ यानी कि हु, तो हु से जुड़ा हुआ है ये, हु वाज प्लेइंग क्रिकेट, तो हु का अर्थ यहाँ निकलेगा जो, तो जो अर्थात एडजेक्टिव clause. तो बताया था जब जो की अर्थ निकले तो नाउन clause, और केवल जो अर्थ निकले जो जिसे जहां, तो हमारा एडजेक्टिव clause होता है। तो यहाँ पर जो, हु वाज प्लेइंग क्रिकेट, जो क्रिकेट खेल रहा था, तो जो का मतलब बॉय यानी लड़का, तो यहाँ हु यानी किसका काम कर रहा है, बॉय का। तो ये हमारा हो जाएगा यहाँ से कौन सा एडजेक्टिव या रिलेटिव clause जिसको हम कहेंगे।
इन द प्लेग्राउंड, तो इन द प्लेग्राउंड ये हमारा फ्रेसल वर्ड हो गया। इसी को हम phrase कहेंगे क्योंकि इसका सेंस तो है, लेकिन यदि इतना ही देखा जाए इन द प्लेग्राउंड तो इसका कोई विशेष सेंस नहीं है, अधूरा लगेगा। जब ये इसके साथ जुड़ेगा तो ये पूरा सेंस देगा। तो इस प्रकार के जो भी आए in the playground, in the morning, on the table, तो उनको हम फ्रेसल वर्ड्स या phrase कहते हैं। तो अब यहाँ आप समझ गए होंगे कि ये sentence हमारा किस प्रकार का होगा। आप यदि समझ गए हैं तो आप तुरंत कमेंट करके बताएं कि मैं समझ गया हूँ, और नहीं समझे हैं तो ये कैसा वाक्य होगा आप इसको ध्यान से देखें। यानी ये एंड से जुड़ा है तो ये कैसा हो गया, कंपाउंड, और यहाँ हु से जुड़ा है तो ये कैसा हो गया, कॉम्प्लेक्स। तो हम कह सकते हैं कि हमारा ये पूरा sentence कैसा हुआ, कंपाउंड कॉम्प्लेक्स sentence या मिक्स्ड sentence हम इसको ही कहेंगे। और यदि हम इसको हटा देते यहाँ से, व्हेन आई वेंट आउटसाइड, तो यहाँ हमारा सेंस ही नहीं बनेगा, यानी एंड से हम इधर हटा देंगे यदि, और यहाँ लिख देंगे I saw a boy who was playing cricket in the playground. तो मैंने एक लड़के को देखा जो खेल के मैदान में क्रिकेट खेल रहा था, तो ये हमारा पूरा एक सेंस दे देगा। तो यहाँ हु से जुड़ा हुआ है तो इतना पार्ट हमारा इस साइड का पूरा यहाँ तक, तो इसको हम कह देंगे subordinate clause. और वाक्य यदि कैसा होगा तो ये हो जाएगा हमारा कॉम्प्लेक्स sentence, सिर्फ कॉम्प्लेक्स sentence, यानी इसको हटाकर, और ये होगा सिर्फ कंपाउंड sentence, यानी यहाँ से लेकर के बॉय तक, तो ये कंपाउंड हो जाएगा। जबकि इसमें व्हेन जुड़ा हुआ है तो ये कॉम्प्लेक्स भी होगा। यदि व्हेन को हटा दिया जाए, आई वेंट आउटसाइड सिर्फ कह दिया जाए इसको हटा के, तो यहाँ से यहाँ तक हमारा ये होगा कंपाउंड sentence इतना। और यदि व्हेन लगा है एंड भी लगा है तो ये कंपाउंड कॉम्प्लेक्स sentence हो जाएगा। तो इस प्रकार ये पूरा sentence मिलकर के हमारा कंपाउंड कॉम्प्लेक्स हो गया, यानी कि मिक्स sentence हो गया। इसमें कंपाउंड भी है, कॉम्प्लेक्स भी है। अब यहाँ एक हम दूसरा उदाहरण लेते हैं, जैसे the girl who was there is very beautiful.
तो इसका सेंस होगा कि लड़की जो वहाँ थी बहुत सुंदर है। अब यहाँ पर हम वाज भी प्रयोग कर सकते हैं टेंस के अनुसार। देयर वाज वेरी ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर थी। लड़की जो वहाँ थी बहुत सुंदर थी, और इज लगा देंगे तो वो भी हमारा हाल के संदर्भ के लिए सही माना जाएगा। तो अब यहाँ देखेंगे द गर्ल, तो ये इतना ही है सिर्फ, इसका कोई सेंस नहीं बनेगा। हु, तो हु का ये द गर्ल एंटीसीडेंट कहा जाएगा। तो यहाँ तो इसका एंटीसीडेंट ये मिल गया। हु वाज देयर, जो वहाँ थी, तो जो यानी कि गर्ल, तो इसकी पूर्ति यहाँ से हुई। तो यदि हम principal clause इसमें देखेंगे तो द गर्ल वाज देयर, यदि हु हटा दिया जाए तो ये हमारा principal clause हो जाएगा। तो हु के स्थान पर क्या होगा, द गर्ल। तो यानी कि ये हमारा यहाँ से लेकर के यहाँ तक ये बन जाएगा principal, वाज वेरी ब्यूटीफुल, और ये हमारा डिपेंड हो जाएगा। तो वाज वेरी ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर थी। तो बहुत सुंदर थी ये कहाँ डिपेंड है, यहाँ principal पर। तो ये हमारा dependent clause हो जाएगा। तो ये प्रधान उपवाक्य और ये हमारा हो जाएगा आश्रित उपवाक्य। तो इस प्रकार से भी हम इसको समझ सकते हैं कि कैसे हमारा dependent होगा और कैसे इंडिपेंडेंट होगा। तो ये principal वाला जो sentence है ये हमारा कैसा है, इंडिपेंडेंट यानी कि स्वतंत्र है। और यहाँ पर जैसे आई वेंट आउटसाइड इतना लिया जाए तो ये हमारा स्वतंत्र वाक्य था, लेकिन व्हेन जुड़ जाएगा तो ये कहीं ना कहीं dependent बन जाएगा। इसी प्रकार से एंड के बाद में ये पूरी तरह से dependent clause होगा, और यहाँ से यदि जोड़ेंगे तो ये हमारा dependent हो जाएगा। हु वाज प्लेइंग, कौन खेल रहा था खेल के मैदान में, तो ये अधूरा सा होगा। तो इसका मतलब ये हमारा मेन clause में या principal clause के ऊपर निर्भर है, यानी dependent है। तो ये हमारा dependent clause बन जाएगा और ये हमारा इंडिपेंडेंट हो जाएगा। और यदि व्हेन को हटा देंगे तो ये हमारा इंडिपेंडेंट हो जाएगा और व्हेन साथ में लग जाएगा तो हमारा ये dependent भी हो जाएगा। तो आज हमने संक्षेप में clause, phrase और sentence को समझा। अब हम अगले वीडियो में sentence को क्रमबद्ध रूप से लेकर के चलेंगे कि sentence हमारे कितने प्रकार के होते हैं और उनके क्या-क्या फंक्शन हैं।
तो उम्मीद है इतना आपको समझ में आया होगा। तो जो भी छात्र शुरुआत से ये सीख रहे हैं तो कम से कम दो या तीन बार इस वीडियो को देखें और इसको अच्छी तरह से समझ लें, ताकि आगे आपको हमें थोड़ा बताना पड़े और आप स्वतः ही करने लगें। तो टेंस तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएंगे। तो उसके पहले हमें ये सब जानकारी बहुत आवश्यक है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में। नमस्कार।